हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 6 January और आज के इस वीडियो में हम 6 January से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। कल यानी कि 5 January को हम लोगों ने पढ़ा था कि defence research development organisation DRDO ने अपना पैंसठवां स्थापना दिवस 1 January को मनाया है। हैदराबाद जो कि मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है, तेलंगाना की राजधानी है। ये मई 2023 तक 100% सीवरेज सुविधाओं वाला देश का पहला शहर बनने जा रहा है और पशुओं के लिए पहली आईवीएफ फैसिलिटी की शुरुआत की गई है गुजरात में। भी मैप ये एनपीसीआई के द्वारा डेवलप किया गया है। <clears throat> प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी हाल ही में पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी से वंदे भारत एक्सप्रेस की शुरुआत की है। 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन नागपुर महाराष्ट्र में किया जाएगा। डेक्सा ये क्रिकेट में टीमों का चयन के लिए नया मानदंड जो कि पेश किया गया है बीसीसीआई के द्वारा। चुनाव आयोग ने अभी हाल ही में त्रिपुरा में मिशन 929 929 ये शुरू किया है। अभी हाल ही में विश्व ब्रेल दिवस ये 4 January को मनाया गया है। ये सभी क्वेश्चंस हम लोगों ने कल पढ़ लिए थे और इसकी क्विज मैंने आप लोगों को सॉल्व करवाई थी Telegram चैनल पर। Telegram जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, यहाँ आपको डेली क्विज और पीडीएफ दोनों ही मिल जाती है। तो इसी के साथ शुरू कर लेते हैं आज का हमारा पहला सवाल। प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार से सम्मानित मोहम्मद इरफान अली किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो ये राष्ट्रपति है गुयाना के। अभी 2 या 3 बार मैं आप लोगों को बता ही चुकी हूँ कि January के महीने में जो प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाएगा इसमें मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होने जा रहे हैं गुयाना के राष्ट्रपति जिनका नाम है मोहम्मद इरफान अली। तो इसमें कुछ चुनिंदा लोगों को प्रवासी भारतीय सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। इसका क्रम देखिए, 17वां प्रवासी भारतीय दिवस है जिसे होस्ट कर रहा है इंदौर। तो इसी में जो मुख्य अतिथि होंगे मोहम्मद इरफान अली, इन्हें प्रवासी भारतीय सम्मान से सम्मानित किया जाना है। गुयाना जो कि साउथ अमेरिका का एक देश है, इसकी कैपिटल क्या हो जाएगी? जॉर्ज टाउन। यहाँ मैं लिख देती हूँ जॉर्ज टाउन यहाँ की कैपिटल हो जाएगी और यहाँ की करेंसी हो जाएगी गुयानीज डॉलर। देखिए फ्रेंच गुयाना अलग है, गुयाना अलग है, वो गल्फ ऑफ गिनी जो कि अफ्रीका महाद्वीप में है वो अलग है, तो इसमें आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। साउथ अमेरिका का जो सबसे बड़ा देश है ना, ये है ब्राजील। हालांकि ब्राजील मैंने ऑप्शन में लिखा है, ब्राजील के भी तो अभी हाल ही में नए प्रधानमंत्री लूला डी सिल्वा बने हैं, ये मैंने आप लोगों को हालांकि पढ़ा रखा है। तो ब्राजील की सीमा मात्र चिली से नहीं लगती और इक्वाडोर से नहीं लगती, बाकी साउथ अमेरिका की सभी कंट्री से ये सीमा साझा करता है। ये जो आप साउथ अमेरिका का दक्षिणी हिस्सा देख रहे हैं इसे कहा जाता है टेरा डेल फ्यूगो द्वीप। ऐसे मैं आपको ज्योग्राफी इसलिए पढ़ा रही हूँ क्योंकि मैप के थ्रू आप लोगों का ज्योग्राफिकल पोर्शन कम से कम 1-2 पॉइंट तो क्लियर होते चले। तो टेरा डेल फ्यूगो द्वीप इसका नाम है और इसका जो दक्षिणतम बिंदु ये सबसे लास्ट वाला, इसका नाम है हॉर्न अंतरीप, इंग्लिश में आप इसे कह सकते हैं केप ऑफ हॉर्न, ठीक है। अब यदि हम अदर ऑप्शन की बात करें तो इसराइल के नए प्रधानमंत्री रिसेंटली कौन बनाए गए हैं? बेंजामिन नेतन्याहू। और गुयाना, गुयाना नहीं नेपाल, नेपाल के जो प्राइम मिनिस्टर बने हैं ये पुष्प कमल दहल प्रचंड जो कि बन गए हैं। इंदौर में इसका आयोजन होना है तो देखिए स्वच्छता सर्वेक्षण के अनुसार सबसे सबसे स्वच्छ सिटी जो की है भारत की, ये इंदौर ही है। किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ये खान नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न है, ओडिशा राज्य की किस पहल को United Nation Habitat World Habitat Award 2023 से सम्मानित किया गया है? तो रिसेंटली ओडिशा का जो जागा मिशन है इसे यूनाइटेड नेशंस के द्वारा सम्मानित किया गया है। जागा मिशन के बारे में यदि मैं बात करूं तो ये ओडिशा में चलाया जा रहा एक स्लम अपग्रेडिंग प्रोग्राम है। अब ये क्या है स्लम अपग्रेडिंग प्रोग्राम? तो देखिए जो जागा मिशन है ना, इसकी शुरुआत ओडिशा गवर्नमेंट ने 2017 में की थी और इसका मेन उद्देश्य है कि ये जो झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले लोग हैं इन्हें भूमि का अधिकार प्रोवाइड कराया जा सके और इसी के लिए जागा मिशन लाया गया था। इसे ही यूनाइटेड नेशन के द्वारा सम्मानित किया गया है। इस मिशन को 2019 में United Nation World Habitat Award से भी सम्मानित किया जा चुका है और इस पहल को भारत भू स्थानिक उत्कृष्टता पुरस्कार भी मिल चुका है। ओडिशा की राजधानी हो जाएगी भुवनेश्वर, मुख्यमंत्री यहाँ के नवीन पटनायक, राज्यपाल गणेशी लाल हो जाएंगे। और ओडिशा में जो राउरकेला है ना, राउरकेला में भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम जिसकी बैठक क्षमता बीस हजार लोगों की है, ये यही बनने जा रहा है, मतलब बन के तैयार हो गया है। बिरसा मुंडा के नाम पर स्टेडियम है। संबलपुर के पास हीराकुंड बांध है जो कि महानदी पर बनाया गया है, भारत का सबसे लंबा नदी बांध। चिल्का लेक आप लोगों ने पढ़ा होगा, भारत में सबसे खारे पानी के लिए एक चिल्का लेक है जहां भारत में पहली बार केट फिशिंग सेंसस की शुरुआत है जो कि की गई थी। इसके अलावा सिमलीपाल, भीतरकनिका दो यहाँ के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हो जाएंगे। मिशन इंद्रधनुष जो कि वैक्सीनेशन प्रोग्राम है, इसके क्रियान्वयन में ओडिशा रहा है टॉप पर। अब आपको बाकी तीन ऑप्शन में ओडिशा गवर्नमेंट की ही कुछ स्कीमें दिखाई दे रही होंगी, इसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। कालिया स्कीम के बारे में आप लोगों के ने पढ़ा होगा। ये स्कीम है ना जो किसानों के लिए लाई गई थी, कालिया स्कीम। इसकी भी फुल फॉर्म बनती है Kisan assistance for livelihood and income augmentation. ये थी कालिया स्कीम की फुल फॉर्म। सुनेत्रा स्कीम यहाँ फ्री आई चेकअप की फैसिलिटी प्रोवाइड कराने के लिए ओडिशा गवर्नमेंट ने शुरू की थी और ओडिशा गवर्नमेंट की ये जो मो बस सेवा है ना, इसे यूनाइटेड नेशन के द्वारा प्रेस्टीजियस पब्लिक सर्विस अवार्ड भी मिल चुका है। अगला प्रश्न है सी एम आई ई, यहाँ की फुल फॉर्म भी मैंने लिखा है, Centre for Monitoring the Indian Economy. इसने अभी रिपोर्ट रिलीज की है जिसके अनुसार दिसंबर 2022 में सबसे अधिक बेरोजगारी दर ये दर्ज की गई है हरियाणा में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अभी 2022 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में बेरोजगारी दर पिछले 16 महीनों में एकदम हाई लेवल पर पहुंची, आठ दशमलव तीन प्रतिशत पर यह पहुंच गई है। सबसे ज्यादा बेरोजगारी हरियाणा में, इसके बाद राजस्थान में और इसके बाद दिल्ली में बताई गई है।
हरियाणा और पंजाब दोनों की ही कैपिटल चंडीगढ़ हो जाएगी। नॉर्थ इंडिया का पहला डॉग पार्क इसी चंडीगढ़ में स्थापित किया गया है। इसी चंडीगढ़ में स्थित है रॉक गार्डन, जो कि किसके द्वारा बनवाया गया था? नेक चंद के द्वारा बनाया गया था। अंबाला बस स्टैंड का नाम सुषमा स्वराज बस स्टैंड किया गया है। गुरुग्राम में भारत का पहला ग्रेन एटीएम, यानी कि भारत का पहला अनाज एटीएम तो है ही, भारत की जो पहली अंतरराष्ट्रीय संधि है जिसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ये हो जाएगा हिसार में पहली एयर टैक्सी सर्विस की शुरुआत है जो कि ये की गई थी। और इसके अलावा पंचकुला तो आप लोगों को याद होना ही चाहिए। क्यों याद होना चाहिए? क्योंकि खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो चौथा एडिशन रहा हरियाणा के पंचकुला में ही आयोजित किया गया, जिसमें हरियाणा रहा है टॉप पर। पानीपत भी चर्चे में था क्योंकि यहाँ से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने टू जी एथेनॉल प्लांट इसकी शुरुआत की थी। तो ये हो गए हरियाणा के कुछ फैक्टर। अब बिहार किस मामले में टॉप पर है? तो नीति आयोग ने अभी पिछले साल जो गरीबी सूचकांक रिलीज किया था तो सबसे ज्यादा भारत का गरीब राज्य ये बिहार को बताया गया है। गरीबी सूचकांक में बिहार टॉप पर है और सबसे नीचे कौन है? केरल, यानी कि केरल में सबसे कम गरीबी है। आईक्यू एयर की रिपोर्ट के अनुसार सबसे प्रदूषित राजधानी दुनिया में जो सबसे प्रदूषित राजधानी है ये दिल्ली को बताया गया है। और उत्तर प्रदेश की हम बात करें तो प्रधानमंत्री स्वनिधि यानी कि स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना के क्रियान्वयन में ये टॉप पर रहा है। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री आवास भूमि अधिकार योजना की शुरुआत किस राज्य ने की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। मतलब कि चयनित लोगों को आवासीय भूमि के निःशुल्क पट्टे इसमें डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। इसकी शुरुआत टीकमगढ़ जिले से की गई है। टीकमगढ़ जिले को 120 करोड़ रुपए के आवासीय प्लॉट दिए गए हैं और इसी के साथ पूरे प्रदेश में ये योजना शुरू हो चुकी है। अब मध्य प्रदेश, जिसे हम टाइगर स्टेट के नाम से भी जानते हैं क्योंकि यहाँ टाइगरों की संख्या सबसे ज्यादा है, टोटल 526 टाइगर है यहाँ। पूरे भारत में यदि हम बात करें तो 2967 टाइगर है। इसमें 526 ये मध्य प्रदेश में ही हो जाएंगे। मध्य प्रदेश को सोया स्टेट के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि सोयाबीन का सबसे ज्यादा उत्पादन मध्य प्रदेश में ही होता है। इसकी राजधानी हो जाएगी भोपाल। मुख्यमंत्री यहाँ के शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल मंगू भाई छगन भाई पटेल हो जाएंगे। और देखिए आज भी मेरी वॉइस ना थोड़ी कम है, मतलब फीवर है, 2-3 दिन हो गए, <clears throat> बहुत ज्यादा जोर से बोलने में ना मुझे खांसी आ रही है, तो थोड़ा सा आप लोग 1-2 दिन और मैनेज करिए, ठीक हो ही रहा है, रिकवर हो रहा है। और भोपाल में भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक स्थापित किया गया है। मुख्यमंत्री राज्यपाल तो मैं बता ही चुकी हूँ आप लोगों को। बालाघाट का चिन्नौर चावल जिसे जीआई टैग मिला है।
और होशंगाबाद का नाम बदल करके नर्मदापुरम किया गया है, ये भी आप लोगों को हालांकि मालूम ही है। इसके अलावा झाबुआ का कड़कनाथ मुर्गा जिसे 2018 में जीआई टैग मिला है। इंदौर सबसे स्वच्छ सिटी है भारत की, ये भी आप लोगों को मालूम है। खंडवा में नर्मदा नदी पर सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लांट बनने जा रहा है। श्योपुर में जो कुनो नेशनल पार्क है, यहाँ अफ्रीकी चीते यानी कि नामीबिया से जो चीते लाए गए ये यहीं बसाए गए हैं। अब मध्य प्रदेश की एक और योजना चर्चे में थी तो लाडली लक्ष्मी योजना, जिसका दूसरा चरण चर्चे में रहा था। केरल का वन स्कूल वन आईएएस योजना आप रिलेट कर सकते हो, वन स्कूल वन आईएएस योजना। अभी केंद्रीय निर्वाचन आयोग ने त्रिपुरा में, कल ही तो मैंने आपको बताया है, मिशन नाइन टू नाइन इसकी शुरुआत की है। कर्नाटक में हर कैटेगरी में ट्रांसजेंडरों को एक प्रतिशत का आरक्षण देने का फैसला है जो कि किया गया था। अगला प्रश्न है, किस खिलाड़ी ने वर्ल्ड रैपिड और वर्ल्ड ब्लिट्ज शतरंज दोनों खिताब जीते हैं? तो रिसेंटली जो मैग्नस कार्लसन है, बेसिकली इनकी कंट्री ही कई बार एग्जाम में पूछी जाती है कि विश्व प्रसिद्ध खिलाड़ी मैग्नस कार्लसन किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो ये नॉर्वे से बिलोंग करते हैं। इन्होंने अभी हाल ही में वर्ल्ड रैपिड और वर्ल्ड ब्लिट्ज दोनों ही चैंपियनशिप अपने नाम कर ली है। वैसे कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि आंध्र प्रदेश की जो कोनेरू हम्पी है, इन्होंने वर्ल्ड ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता था। अब ऑप्शन में आपको आर प्रज्ञानंद का नाम भी दिख रहा है, जिन्होंने 2022 में एक साल के भीतर ही दो बार हराया था किसे, वर्ल्ड चैंपियन मैग्नस कार्लसन को। भारत के पहले ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद, जो कि फाइड है ना, इंटरनेशनल चेस फेडरेशन, इसके उपाध्यक्ष भी है। अच्छा, भारत में अभी तक टोटल कितने ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं? भारत में अठहत्तर ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं। अभी तीन चार दिन पहले मैंने आपको बताया था कि कौस्तव चटर्जी है ना जो, ये भारत के अठहत्तरवें क्रम के ग्रैंड मास्टर बने हैं। अगला प्रश्न है, एनटीपीसी यानी कि नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन ने green hydrogen blending blending project की शुरुआत किस राज्य से की है? तो इसकी शुरुआत इसने भी हाल ही में की है, गुजरात से। ये जो प्रोजेक्ट है एनटीपीसी और जीजीएल यानी कि गुजरात गैस लिमिटेड, इसका एक जॉइंट वेंचर है। इसकी आधारशिला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छह महीने पहले ही यानी कि जुलाई 2022 में रख दी थी। इस प्रोजेक्ट को आदित्यनगर सूरत में एनटीपीसी के कवास टाउनशिप के घरों में H two N G natural gas की सप्लाई के लिए तैयार किया गया है। गुजरात की राजधानी हो जाएगी गांधीनगर, जो कि गृह मंत्री अमित शाह जी का निर्वाचन क्षेत्र हो जाएगा। मुख्यमंत्री यहाँ के फिर से भूपेंद्र पटेल बनाए गए हैं। राज्यपाल आचार्य देवव्रत हो जाएंगे। भावनगर जो कि आप देख रहे हैं, यहाँ भारत दुनिया का पहला सीएनजी पोर्ट टर्मिनल ये स्थापित किया गया है। और इसके अलावा कोई फैक्ट, अहमदाबाद में सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। महीसागर में पहला डायनासोर पार्क स्थापित किया गया है। सोमनाथ मंदिर है ना, जो सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के जो अध्यक्ष है ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही है। मोरबी में माछो रिवर वाला हादसा मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। कल मैंने बताया था कि पशुओं के लिए आईवीएफ टेक्नोलॉजी जो कि कहाँ शुरू की गई है, गुजरात में ही शुरू की गई है। गुड गवर्नेंस इंडेक्स में गुजरात टॉप पर है। बालिका पंचायत की शुरुआत कराने वाला पहला राज्य गुजरात है, उत्तर प्रदेश है। पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला भारत का पहला राज्य उत्तर प्रदेश है, ये रिलेट कर सकते हो। उत्तराखंड वैली ऑफ फ्लावर, फूलों की घाटी कहाँ है, तो ये उत्तराखंड में ही हो जाएगी। हिमाचल प्रदेश भारत का पहला धुआं मुक्त राज्य, जहां हर घर में एलपीजी कनेक्शन प्रोवाइड कराया जा चुका है। अगला प्रश्न है, सियाचिन बैटलफील्ड में तैनात होने वाली भारत की पहली महिला आर्मी ऑफिसर कौन बनी है? तो रिसेंटली जो शिवा चौहान है, इनकी नियुक्ति सियाचिन बैटलफील्ड में की गई है और इसी के साथ इस दुर्गम बैटल में या सबसे ऊंचे क्षेत्र में तैनाती पाने वाली ये पहली महिला ऑफिसर बन गई है। ये राजस्थान की रहने वाली है। अच्छा, इनकी जो पोस्टिंग की गई है 15,632 फीट की ऊंचाई पर की गई है। सानिया मिर्जा का नाम कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था, क्योंकि ये भारत की पहली महिला मुस्लिम फाइटर पायलट बनी थी। आरती साहा इंग्लिश चैनल पार करने वाली पहली भारतीय। इंग्लिश चैनल की लोकेशन मैंने आप लोगों को दिखाई है, डोवर स्ट्रेट के पास में, यूके और फ्रांस के बीच है जो। तो इंग्लिश चैनल पार करने वाले पहले भारतीय यदि पूछा जाए तो मिहिर सेन है, पहली भारतीय महिला पूछा जाए तो आरती साहा है। शिवांगी सिंह, जो रिपब्लिक डे रहा ना, गणतंत्र दिवस 2022 वाला, इसमें राफेल विमान उड़ाने वाली पहली भारतीय पहली महिला शिवांगी सिंह बनी थी। अगला प्रश्न, भारत के सबसे तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो रिसेंटली जो उमरान मलिक है, ये भारत के सबसे तेज गेंदबाज बन गए हैं। इन्होंने 155 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद फेंका और इसी के साथ इन्होंने जसप्रीत बुमराह का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। श्रीलंका के खिलाफ हो रहे मैच में इन्होंने ये उपलब्धि हासिल की है। अभी इसके पहले रिकॉर्ड था जसप्रीत बुमराह के पास, जिन्होंने एक सौ तिरपन दशमलव तीन छह किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद फेंकी थी। इन्हीं का रिकॉर्ड बीट करते हुए अब उमरान मलिक इन्होंने ये स्थान ले लिया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में 200 मिलियन डॉलर की संपत्ति गंवाने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो रिसेंटली जो एलन मस्क है, एलन मस्क ये 200 अरब डॉलर की संपत्ति गंवाने वाले दुनिया के पहले शख्स बन गए हैं। पिछले एक साल से इनकी संपत्ति में तेजी से गिरावट आ रही है और दुनिया के टॉप थ्री सबसे जो रिच पर्सन होते थे उनकी लिस्ट में भी इनका नाम हमेशा शामिल होता था, लेकिन अब ये इससे पीछे होते जा रहे हैं। इन्हें पीछे छोड़ते हुए जो बर्नार्ड अर्नाल्ट है ये अब दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। देखिए, एलन मस्क के टेस्ला के मालिक है ही, इन्होंने स्पेस सेक्टर में भी अच्छा खासा पैसा लगा रखा है। इन्हीं की कंपनी है स्पेस एक्स, जो स्टारलिंक परियोजना पर वर्क कर रही है। और वैसे यदि देखा जाए ना तो 2021 में ये पर्सन ऑफ द ईयर भी थे। टाइम मैगजीन के द्वारा person of the year Elon Musk थे 2021 में। 2022 में कौन है? 2022 में व्लादिमीर जेलेंस्की, यूक्रेन के प्रेसिडेंट। जेफ बेजोस, अमेजॉन जो कि दुनिया की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है, इसके ये मालिक है। बिल गेट्स, माइक्रोसॉफ्ट से आप रिलेट कर सकते हो इनका नाम। गौतम अडानी, अडानी ग्रुप के ये मालिक है, एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति। यह क्वेश्चन मैंने रिवीजन के लिए रखा है। अगले छह महीने के लिए यूरोपीय संघ परिषद की अध्यक्षता कौन संभाल रहा है? तो स्वीडन संभाल रहा है। स्वीडन की capital Stockholm, currency Swedish krona हो जाएगी। यूरोपीय यूनियन में टोटल 27 कंट्री है। अदर ऑप्शन की यदि मैं बात करूँ तो हैप्पीनेस इंडेक्स में फिनलैंड टॉप पर है, इंडिया की रैंकिंग 136 है। हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन शुरू करने वाला पहला देश जर्मनी है। और इटली में जो विंटर ओलंपिक है ना 2026 वाले, ये आयोजित होंगे। अभी रिसेंटली कहाँ हुए थे? चाइना के बीजिंग में। कल मैंने आप लोगों से पूछा था भारत का सबसे बड़ा ओपन एयर थिएटर प्रदर्शन धानु यात्रा की शुरुआत कहाँ हुई, तो ओडिशा इसका राइट आंसर रहा था। आज का सवाल आप लोगों के लिए है कि किस देश ने यूरो को अपनी करेंसी के रूप में अपना लिया है, तो आंसर इसका कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.